Welcome to exam tak. आज है 18 जून और 18 जून 2021 से बनने वाले सभी मोस्ट इंपोर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चन हम लोग इस वीडियो में करने वाले हैं। साथ में मैं आपको बता दूं, हर एक क्वेश्चन के साथ में आपको डिटेल में एक्सप्लेनेशन भी मिलेगा एंड साथ में एक क्वेश्चन भी पूछूंगा जिसका आंसर जो है आपको कमेंट बॉक्स में देना है। तो पूरा कंप्लीट वीडियो ध्यान से जरूर से देखिएगा। इसकी क्विज एंड पीडीएफ जो है आपको Telegram पर मिल जाएगी। सो मेक श्योर आप लोग Telegram चैनल ज्वाइन जरूर से कर लेना, जहां पर आपको सभी पीडीएफ एक साथ में मिल जाएगी। अब स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। यहाँ पर पहला क्वेश्चन कौन सा है? हाल ही में आयोजित होने वाला विश्व टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल मैच में भारत के सामने कौन सी टीम होगी? बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप। ये जो है आईसीसी के द्वारा इवेंट है टेस्ट क्रिकेट को प्रमोट करने के लिए, क्योंकि आज के टाइम पे जब टी ट्वेंटी, आईपीएल जैसे टूर्नामेंट बहुत ज्यादा चर्चा में रहते हैं तो टेस्ट मैच को एक तरह से भूल ही चुके हैं लोग। तो इसको जो है, इसके कंपटीशन को रखने के लिए जो है आईसीसी ने 2019 के ओडीआई वर्ल्ड कप के बाद इसकी शुरुआत की थी। 1 अगस्त 2019 से स्टार्ट हुआ था ये टूर्नामेंट और अभी इसका फाइनल हो रहा है। अब आप लोग भी सोच रहे होंगे इतना लंबा टूर्नामेंट चला तो इसमें क्या होगा, सीरीज होती रही, जैसे इंडिया ऑस्ट्रेलिया हो गई तो उसके अलग से मिल गए पॉइंट, उसी टाइम पे इंग्लैंड न्यूजीलैंड का चल रहा था मैच, उनके भी पॉइंट काउंट होते गए। इस तरह से मतलब जो है सीरीज पहले की तरह चलती रही, लेकिन वो टेस्ट चैंपियनशिप के अंडर में आती रही, ठीक है ना। तो इस तरह से ये था। और अभी फाइनली आपको पता होगा न्यूजीलैंड और भारत जो है ये हैं दो टीमें फाइनल में, और इनके बीच में 18 जून यानी कि आज से जो है ये फाइनल का मुकाबला शुरू होने वाला है। कहाँ पर होने वाला है? साउथहैम्पटन में होने वाला है। इंपॉर्टेंट याद रखना इस स्टेडियम का नाम। कहाँ पर फाइनल मैच होगा तो साउथहैम्पटन में होगा। अच्छा, अभी जो है ना विराट कोहली और केन विलियमसन है इंडिया और न्यूजीलैंड के कैप्टन, इनका नाम तो याद रखना ही है। साथ में इनके नाम पे रिकॉर्ड बन सकता है। जैसे अगर बात किया ओडीआई का फर्स्ट वर्ल्ड कप जो है उन्नीस सौ नाइनटीन सेवेंटी फाइव में किसने जीता था? वेस्ट इंडीज ने जीता था। टी ट्वेंटी का जो है 2007 में किसने जीता था? इंडिया ने जीता था। तो अभी देखते हैं कि 2021 का टेस्ट का कौन सा टूर्नामेंट जो है मतलब सबसे पहले टीम जीतती है, या तो इंडिया होगी या न्यूजीलैंड होगी, ठीक है ना। तो ये आप लोग देख पाएंगे, आगे बढ़ पाएंगे, ये आप लोग देख पाएंगे। आकाशवाणी का आर्टिकल है, भारत बनाम न्यूजीलैंड विश्व विजेता बनने के इरादे से साउथहैम्पटन में उतरेगी दोनों दिग्गज टीम। और ये देख सकते हैं ये है इंडियन टीम टोटली, आप लोग देख पाएंगे। मैं आपको एक बार नाम भी बता दूंगा क्योंकि ये सब ठीक है ना, और आजकल आप लोग क्रिकेट के फैंस तो सबको पता होगा। ये जो है इंपॉर्टेंट है, विराट कोहली और केन विलियमसन और बोथ, बोथ मतलब क्योंकि ये टेस्ट मैच है जाहिर सी बात है, तो हो सकता है कि ये टाई भी हो जाए, ठीक है ना। तो क्लाइव लॉयड कौन थे? ये थे वेस्ट इंडीज के कप्तान 1975 में जब वेस्ट इंडीज ने ओडीआई जीता था, और एम एस धोनी 2007 में टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में इंडिया के कैप्टन थे। इन दोनों ने तो जो है इनॉग्रल सेरेमनी जीती थी, लेकिन अब इन दोनों में से जो है कौन जीतेगा, विराट कोहली या फिर केन विलियमसन, ये जो है पांच दिनों में पता चलेगा। टेस्ट चैंपियनशिप की जो पॉइंट टेबल रही थी फाइनली, उसमें इंडिया टॉप पे रहा था एंड न्यूजीलैंड सेकंड पे रहा था, ऑस्ट्रेलिया थर्ड पे रहा था, इंग्लैंड जो है ये फोर्थ पे रहा था, ठीक है ना। इसमें जो है ना फर्स्ट नंबर पर आएगी उनको 12 करोड़ रुपए का प्राइस मिलेगा, तो ये भी थोड़ा सा याद रखना है, 12 करोड़ रुपए का फर्स्ट प्राइज मिलेगा। उसके बाद जो है 6 करोड़ का जो है उपविजेता को मिलेगा, यानी कि इन दोनों टीमों को 6 करोड़ तो फिक्स है। अब 12 करोड़ के लिए कौन जाता है वो अभी 5 दिनों में अगले मैचों में पता चल जाएगा, ठीक है ना। तो ये आप लोग देख पाएंगे। इसके अलावा मैं आपको थोड़ा सा और भी बताता हूँ, यहाँ पर अगर बात की जाए तो वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के बारे में ये तो हो गया। इसके अलावा इंडियन टीम कौन सी है? रोहित शर्मा, शुभमन गिल, चेतेश्वर पुजारा, विराट कोहली है कैप्टन, अजिंक्य रहाणे वाइस कैप्टन है, ऋषभ पंत, रिद्धिमान साहा, हनुमा विहारी, रविचंद्रन अश्विन है, रविंद्र जडेजा, जसप्रीत बुमराह, ईशांत शर्मा, मोहम्मद शमी, मोहम्मद सिराज और शार्दुल ठाकुर। ये जो है इंडियन टीम रहेगी। अगर बात की जाए आज से जो मैच स्टार्ट हो रहा है फाइनल मैच, वो और साउथहैम्पटन में शुरू हो रहा है। साउथहैम्पटन कहाँ पर मिलेगा? ये आपको इंग्लैंड में मिलेगा, आप लोग देख पाएंगे, ठीक है ना। अब नेक्स्ट अगर बात करें सेकंड क्वेश्चन की, ठीक है ना। अगर फ्रेंड्स आपको ये जानकारी इतनी अच्छी लगी है डिटेल, तो वीडियो को लाइक अभी कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और डेली Current Affairs का वीडियो देखिए। इससे आपको ओवरऑल नॉलेज में बूस्ट होगा और आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए तैयार रहेंगे किसी भी क्वेश्चन को करने के लिए। सेकंड क्वेश्चन है, हाल ही में सिपरी की रिपोर्ट के अनुसार भारत के पास कितने परमाणु हथियार है? तो सिपरी की ईयर बुक के अंदर ये रिपोर्ट जारी हुई है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सिपरी एक इंस्टीट्यूट है, कहां पर है? स्वीडन का इंस्टीट्यूट है, जिसकी फुल फॉर्म क्या है? Stockholm International Peace Research Institute. Full form फिर से सुन लीजिए, Stockholm International Peace Research Institute है। एंड इस ये अभी रिपोर्ट जारी करता है इसी के आधार पर कि शांति के आधार पर या हथियारों से संबंधित, ठीक है ना, इंपोर्ट एक्सपोर्ट, तो वही सब है, ठीक है ना। और अभी इसके रिपोर्ट के अनुसार 2021 के स्टार्टिंग में जो है भारत के पास 156 परमाणु हथियार थे, 2020 के स्टार्टिंग में 150 थे, जो कि अभी हो चुके 156। पाकिस्तान के पास जो है 165 है, ये आप लोग देख पाएंगे, ठीक है ना। तो पाकिस्तान के पास जो है अपने से जो है कुछ ज्यादा है, कितने ज्यादा है? तो 9 हथियार जो है वो ज्यादा है, लेकिन कितने हथियार रेडी है कितने नहीं है उस आधार पर इंडिया काफी आगे है, तो इसमें कोई वो बात नहीं है। लेकिन ये जो है एक आंकड़ा बताती है और एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट रहता है। सिपरी की रिपोर्ट जो है हमेशा से ही एग्जाम में इंपॉर्टेंट रहती है, तो ये आपको थोड़ा सा याद रखना है। मैं आपको इसकी डिटेल रिपोर्ट भी आप आगे बता दूंगा। Stockholm International Peace Research Institute, ये इसकी फुल फॉर्म है। सोलना स्वीडन में इसका हेडक्वार्टर मिलेगा। 1966 में जो है इसकी स्थापना हुई थी। एंड अब मैं जो है इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर लेकर चलता हूँ, जहां पर इसकी रिपोर्ट आपको दिख जाएगी। 14 जून को जो है ये रिपोर्ट प्रकाशित हुई थी। Global nuclear arsenals grow as state continues to modernise, new SIPRI year book out.
now, ठीक है ना। तो यहाँ पर क्या बताया गया है कि पिछले साल जो है 13,400 परमाणु हथियार थे, जो कि इस साल रह गए 13,080, यानी कि ओवरऑल वर्ल्ड में तो कम हुए। और ये कम किसने किए? ये कम किए रशिया एंड अमेरिका ने, ठीक है ना। अगर बात की जाए यहाँ पर जो है मैं आपको और भी कुछ डिटेल्स बताऊंगा। जैसे अगर बात किया वर्ल्ड के 90% जो है अगर बात के न्यूक्लियर वेपन जो है ये शेयर करते हैं रशिया एंड यूएसए, जिसमें अगर बात की जाए ये आप लोग देख पाएंगे Russia and USA together possess over 90% of global nuclear weapons. And ये दोनों जो है इसमें काफी हमेशा टक्कर में रहते हैं। हालांकि यूएस के पास जो है ज्यादा हथियार हैं जो कि तैयार रहते हैं। इसके अलावा थर्ड नंबर पर यूके भी आता है। चाइना जो है अभी काफी तेजी से न्यूक्लियर वेपन्स का जो है एक्सपेंशन कर रहा है, जबकि इंडिया और पाकिस्तान भी ऑल्सो जो है एक्सपेंशन कर रहे हैं। नॉर्थ कोरिया के बारे में भी यहाँ पर बताया गया, नॉर्थ कोरिया ने जो है 2020 में दो जो है न्यूक्लियर टेस्ट किए थे, आप लोग देख पाएंगे यहाँ पर इस रिपोर्ट में। एंड यहाँ पर अगर बात करें आपको क्लियर नहीं दिख रहा होगा शायद, ये है अमेरिका जिसके पास है 5550 हथियार 2021 में, एंड रशिया के पास अगर बात करें 6255 हथियार हैं, ये आप लोग देख पाएंगे, ठीक है ना। एंड डिप्लॉयड वॉर हेड्स मतलब क्या है कि ये जो है वॉर हेड्स जो है ना ये डिप्लॉयड है किसी भी ऑपरेशन फोर्सेस के साथ, ठीक है ना। यूके थर्ड नंबर पर आएगा 225 के साथ, उसके बाद फ्रांस आएगा 290, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। चाइना 350 है, इंडिया 156 है, पाकिस्तान 165 है, इजराइल भी 90 है एंड नॉर्थ कोरिया है 40-50 के आसपास लगभग, क्योंकि किसी को भी एग्जैक्ट पता नहीं है। ये नौ देश हैं जिनके पास जो है अगर बात की है एटॉमिक मतलब ये जो है हथियार हैं, बाकी किसी भी देश के साथ जो है अभी इतने हथियार नहीं है। ये सिपरी की रिपोर्ट है और सिपरी की रिपोर्ट काफी इंपॉर्टेंट रहती है। इसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, अगर किसी को अच्छे से जानना है तो आप लोग जान सकते हैं, काफी अच्छी आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी यहाँ से, ठीक है ना। तो ये आपको थोड़ा सा इंपॉर्टेंट याद रखना है। भारत के पास 156 है एंड ओवरऑल जो है अगर बात की जाए तो भारत जो है इंडिया पाकिस्तान से भी कम है। नेक्स्ट है थर्ड क्वेश्चन, हाल ही में माइक्रोसॉफ्ट का नया चेयरमैन किसे बनाया गया? तो माइक्रोसॉफ्ट इंपॉर्टेंट है एंड इस कंपनी का नया चेयरमैन कौन बने? ये बने सत्य नडेला। अब आप लोग भी सोच रहे होंगे कि सत्य नडेला तो ऑलरेडी जो है माइक्रोसॉफ्ट में थे, तो माइक्रोसॉफ्ट में वो एज अ सीईओ थे, लेकिन अभी बन जाएंगे वो जो है माइक्रोसॉफ्ट के अध्यक्ष या फिर माइक्रोसॉफ्ट के चेयरमैन। माइक्रोसॉफ्ट के चेयरमैन पहले कौन थे या फिर अध्यक्ष कौन थे? ये थे बिल गेट्स, जिन्होंने 2020 में इनको जो है इन्होंने अपना पोस्ट छोड़ दिया था एंड अभी जो है सत्य नडेला बन जाएंगे माइक्रोसॉफ्ट के अध्यक्ष। हालांकि वो अभी सीईओ भी रहेंगे और अध्यक्ष भी रहेंगे, ठीक है ना। तो ये आपको याद रखना है। माइक्रोसॉफ्ट की अगर बात करें 1975 में स्थापना हुई थी एंड हेडक्वार्टर मिलेगा इसका वॉशिंगटन डीसी में आपको। वॉशिंगटन डीसी है पोटोमैक नदी के किनारे एंड सत्य नडेला इसके सीईओ है, जाहिर सी बात है। सुंदर पिचाई गूगल के सीईओ है एंड एंडी जैसी जो है ना ये बनने वाले अमेज़न के नए सीईओ, तो इनका नाम तो मोस्ट इंपोर्टेंट याद रखना, एंडी जैसी जो है ये नए सीईओ बनने वाले हैं, नेक्स्ट है यहाँ पर चौथा क्वेश्चन, और चौथा क्वेश्चन कौन सा है? विश्व मरुस्थलीकरण और सूखा रोकथाम दिवस, यानी कि जो डेजर्ट बढ़ रहा है पूरे वर्ल्ड में उसको रोकने के लिए जो है ये डे मनाया जाता है 17 जून को, इंपॉर्टेंट याद रखना है। संयुक्त राष्ट्र संघ ने यूएनओ ने जो है 1994 से ही जो है ये डे हर साल मनाया जाता है। रेगिस्तान को रोकने के लिए, इस पे काम करने के लिए, देशों के बारे में जो है आपस में कलेक्टिवली इसके बारे में सोचने के लिए ये डे मनाया जाता है 1994 में। आपको इंपॉर्टेंट याद रखना है। इसकी थीम क्या थी? रिस्टोरेशन लैंड रिकवरी, ये जो है इसकी मेन थीम थी। बाकी इसके आगे ये भी वर्ड है, इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, ये थोड़ा सा याद रख लेना, रिस्टोरेशन लैंड एंड रिकवरी, ठीक है ना। तो ये इसकी थीम थी। अगर बात की जाए वर्ल्ड के प्रमुख डेजर्ट की, तो विश्व का सबसे बड़ा रेगिस्तान कौन सा है? अगर ये क्वेश्चन बन जाए तो आपको सहारा नहीं करना है, ये करना है अंटार्कटिका, क्योंकि अंटार्कटिका जो है ना ये पूरा का पूरा बर्फ से ढका हुआ है, तो वो जो है कोल्ड डेजर्ट है, एक तरह से कह सकते हैं कोल्ड डेजर्ट है। सेकंड नंबर पे आएगा आर्कटिक, जो कि उत्तरी ध्रुव पर है। थर्ड नंबर पर आएगा सहारा, जबकि अगर पूछ लिया है विश्व का सबसे हॉट डेजर्ट कौन सा, यानी कि गर्म रेगिस्तान, तो फिर जाहिर सी बात है सहारा है। उसके बाद अगर बात करें इंडिया एंड पाकिस्तान में कौन सा है, थार रेगिस्तान है। एंड गोबी डेजर्ट कहाँ पर है, ये चाइना मंगोलिया में मिलेगा आपको। तकला माकन जो है ये भी चाइना में मिलेगा। अरब का रेगिस्तान है, ऑस्ट्रेलिया का रेगिस्तान है, काफी सारे रेगिस्तान है जो कि पूरे विश्व भर में फैले हुए हैं। यूरोप एकमात्र ऐसा महाद्वीप है जहां पर कोई भी रेगिस्तान नहीं है। नेक्स्ट है पांचवा क्वेश्चन, हाल ही में जो है कहां पर राष्ट्रीय समुद्री विरासत परिसर विकसित किया जाएगा? तो ये क्या नेशनल मैरीटाइम हेरिटेज अगर बात किया परिसर, ये जो है समुद्री विरासत को भारत को बढ़ावा देने के लिए जो है अभी पास में जो आपको बैकग्राउंड आवाज सुनाई दे रही होगी, अभी मैं आपको बता दूं है बरसात का टाइम, मानसून का टाइम, एंड गांव में जो है मॉर्निंग में जब वीडियो शूट होता है तो इसी तरह की आवाज आएगी। कई बार मैं वीडियो शाम को शूट कर देता हूं तो कोई बैकग्राउंड नहीं आती है। आज का ये वीडियो अभी मैं जो है लगभग छह बजे ही शूट कर रहा हूँ मॉर्निंग में। तो समुद्री विरासत परिसर जो है ये कहाँ पर विकसित किया जाएगा? ये गुजरात के लोथल में विकसित किया जाएगा, इंपॉर्टेंट याद रखना। लोथल बाय द वे आपको याद रखना है, चारों के चारों ये जो स्थल है ये है सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित। लोथल में क्या मिला था? यहाँ पर मिला था बंदरगाह, यानी कि डॉकयार्ड, ये बंदरगाह जो है लोथल में मिला था। धोलावीरा में मिला था स्टेडियम। कालीबंगा जो है ना ये कहाँ पर है? ये राजस्थान में है। एंड रोपड़ मिलेगा आपको पंजाब में, ठीक है ना। तो ये चारों स्थल आपको याद रखने हैं। लोथल एंड धोलावीरा अभी कहाँ पर है? तो ये है गुजरात में अभी प्रेजेंट टाइम है। एंड लोथल में जो है राष्ट्रीय समुद्री विरासत परिसर स्थापित किया जाएगा भारत सरकार के संस्कृति मंत्रालय के द्वारा और जो है समुद्री विज्ञान मंत्रालय के द्वारा, ठीक है ना। तो ये आपको थोड़ा सा याद रखना है।
नेक्स्ट अगर बात करें छठा क्वेश्चन एंड आज का ये लास्ट क्वेश्चन भी होने वाला है। आज कुछ क्वेश्चन इंपॉर्टेंट ले लिए तो एक दो क्वेश्चन जो को है हमने हटा दिए। नेक्स्ट छठा क्वेश्चन, हाल ही में जो है भारत सरकार ने टीबी मुक्त होने का लक्ष्य कब तक के लिए रखा है? तो अभी जो है टीबी फ्री होने के लिए लक्ष्य, क्योंकि टीबी जो है भारत पूरे विश्व का लगभग थर्टी परसेंट टीबी के जो है मरीज जो है ये इंडिया से संबंधित है। मतलब आप लोग देख सकते हैं टीबी अभी भी इंडिया में काफी ज्यादा फैला हुआ है। तो अभी इंडिया ने टारगेट रखा हुआ है 2025 तक, हालांकि पहले भी यही टारगेट था, अभी गवर्नमेंट ने फिर से क्लियर किया कि 2025 तक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो है टीबी से मुक्त कर देगी पूरे भारत को, ये लक्ष्य रखा है। आपको इंपॉर्टेंट याद रखना। विश्व स्तर पर जो है 2030 का रखा है कि ये यहाँ पर जो है पूरे विश्व से टीबी को मुक्त कर दिया जाएगा, जबकि भारत ने 2025 तक रखा है। 2022 तक का क्या रखा है, हर घर में आवास, ये जो है हर व्यक्ति के लिए आवास। साथ में जो है अगर बात की जाए 2022 तक और कौन सा है, किसानों की आय को दोगुनी करना। 2024 तक हर घर पानी पेयजल सुविधा वाला, ठीक है ना। और 2024 में इलेक्शन भी है, जाहिर सी बात है। एंड 25 में जो है टीबी मुक्त अभियान है, ये थोड़े से आपको याद रखना। 2030 तक मलेरिया मुक्त है, 2030 तक और भी इंडिया के लिए। तो ये सब जो है ना टारगेट ईयर्स भी आपको थोड़े थोड़े याद रखने होते हैं। टीबी की फुल फॉर्म क्या है, तो ये आपको कमेंट बॉक्स में अभी कमेंट करके लिखनी है, ताकि मैं भी सोच पाऊँ कि आप कितना ज्यादा एक्टिवली है। अगर आप अमेज़न ऑनलाइन कहीं से भी जो है कुछ भी परचेज करते हैं तो आपको मैं बता दूं एक लिंक मिल जाएगा आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में, वहां से खरीद सकते हैं। इससे आपको कुछ भी एक्स्ट्रा पे करने की जरूरत नहीं पड़ती है। एंड EXAM TAK को मिलता है टेन परसेंट का ऑफर। तो आप लोग के तरफ से यही कह सकते हैं कि ये EXAM TAK को सपोर्ट रहता है। आप लोग कुछ भी ऑनलाइन खरीदते पहले EXAM TAK के लिंक से ही जरूर खरीदे। अब एक कल के सवाल का आंसर, तो इजराइल जो है ये वर्ल्ड का पहला जो है देश बन गया जहां पर अभी मास्क पहनना जो है अनिवार्य नहीं है, क्योंकि वहां पर हंड्रेड परसेंट वैक्सीनेशन वगैरह का काम हो चुका है। इजाग हरगोज जो है नए राष्ट्रपति है एंड इसके अलावा जो है वहां के नए प्रधानमंत्री भी बन चुके हैं, तो ये भी आपको याद रखना। अब है आज का क्वेश्चन, तो मई मंथ के लिए जो है ICC player of the month किसे चुना गया, इनका नाम आप लोगों को कमेंट बॉक्स में लिखना है। चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लेना है, साथ में Telegram चैनल को ज्वाइन कर लो। मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।